हेलो फ्रेंड्स, मैं akanksha G.k with akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। आज हम ये पढ़ेंगे कि जो हम इतिहास में Ad पढ़ते हैं, BC पढ़ते हैं, कि जैसे कि हमने पढ़ा 600 BC, अ, 750 BC, 361 BC या 361 Ad या 1600 Ad, तो इसका मतलब क्या होता है इतिहास में, Ad क्या होता है, BC क्या होता है, और आजकल एक नया वर्ड यूज़ हो रहा है CE क्या होता है, BCE क्या होता है, इनका ईसा मसीह के जन्म से क्या संबंध है, ये सभी हम आज के वीडियो में पढ़ेंगे। इतिहास अगर हम पढ़ने चाहते हैं, इतिहास को हम अच्छे से, तो इनको हमें पता, बेस जो हमारा है उसको पढ़ना हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इनको हमको बहुत अच्छे से आना चाहिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अगर आप पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊँ उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक मिलती रहे। साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट्स कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं, अ, BC। BC क्या होता है? तो BC का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट। इसका मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट मतलब होता है ईसा के जन्म के पूर्व। बिफोर क्राइस्ट मतलब ईसा मसीह के जन्म से पूर्व। किसी के भी आगे अगर ये तिथि लगी रहती है तो इसका मतलब BC लिखा होता है, तो इसका मतलब है कि ये जो काम हुआ है, ये जो राजा थे या ये जो, अ, वॉर हुआ है, ये BC में अगर हुआ है तो इसका मतलब ईसा मसीह के जन्म से पूर्व हुआ है। इसलिए तिथि को हम गणना जो करते हैं वो ईसा मसीह के जन्म से ही करते हैं। तो BC का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट। इसका मतलब होता है बिफोर मतलब पहले, क्राइस्ट मतलब ईसा मसीह। तो ईसा मसीह के जन्म के पूर्व को हम BC बोलते हैं। तो आपको आया समझ में, BC मतलब ईसा पूर्व, मतलब ईस, ईस, ईसा मसीह के जन्म के पूर्व, तो BC का हो गया। अब हमारा नेक्स्ट है Ad। Ad को हम बोलते हैं ईसवी। Ad को हम बोलते हैं ईसवी। इसका मतलब है कि जिस समय ईसा मसीह का जन्म हुआ था, ये जिस समय ईसा मसीह थे, तो ईसा मसीह के जन्म के वर्ष को हम बोलते हैं एनो डोमिनी। एनो डोमिनी का मतलब होता है ए, ए, एनी का, एनो का मतलब होता है ए और डी का मतलब होता है डोमिनी। एनो डोमिनी जो है लैटिन भाषा के शब्द हैं और इसका तात्पर्य होता है कि ईसा के, इसको हम जैसे कि हमने लिखा है 200 ईस्वी, इसका मतलब होता है 200 ईस्वी। ये बिफोर में नहीं जाएगा, ईसा पूर्व में नहीं जाएगा, ये ईसा मसीह के जन्म के समय की बात हो रही है, तो ये 200 ईस्वी में आ जाएगा। तो Ad का मतलब होता है एनो डोमिनी मतलब ईस्वी। अगर आप कहीं पे पढ़ रहे हैं 200 Ad, इसका मतलब होता है 200 ईस्वी। अगर आप कहीं पढ़ रहे हैं 200 BC, तो इसका मतलब होता है 200 ईसा पूर्व। तो BC का मतलब ईसा पूर्व होता है और Ad का मतलब ईसवी होता है। याद रखिएगा, क्या बोला है मैंने कि BC का मतलब होता है ईसा पूर्व और Ad का मतलब होता है ईसवी। Ad का मतलब होता है एनोडोमिनी और BC का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट, मतलब ईसा के जन्म के पूर्व। और एनोडोमिनी दो लैटिन भाषा के शब्द हैं। अब आजकल क्या हो रहा है, विदेशों में Ad का और BC का यूज़ नहीं होता है, विदेशों में CE का होता है और BCE का होता है। विदेशों में क्या होता है, Ad की जगह एनोडोमिनी की जगह CE का प्रयोग होता है और BC की जगह BCE का प्रयोग होता है। अब CE का मतलब क्या होता है, CE का मतलब होता है कॉमन एरा। CE का मतलब क्या होता है, कॉमन एरा, मतलब इसको भी अगर हिंदी में बोलेंगे तो ईसवी बोलेंगे, जिसको हम CE बोलते हैं वो होता है ईसवी, जिसको हम हमारी भारत की history की लैंग्वेज में देखें तो Ad होता है। तो Ad हो, CE हो या ईसवी हो, एक ही चीज़ है। Ad हो, CE हो या ईसवी हो, ये एक ही चीज़ है। अब हम देखते हैं BC, C का मतलब होता है कॉमन एरा और BC का मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा, मतलब जो कि हम अपनी history की लैंग्वेज में जिसको BC बोलते हैं, ऐसे ही विदेशों में इसको BCE use किया जाता है। इसका मतलब होता है बिफोर कॉमन एरा। तो CE का मतलब क्या होता है Ad, और BCE का मतलब क्या होता है BC Ad मतलब ईसवी और BC मतलब बिफोर क्राइस्ट मतलब ईसा पूर्व। एक और शब्द का आजकल यूज हो रहा है BP। BP का मतलब होता है बिफोर प्रेजेंट। जैसे कि बिफोर प्रेजेंट, जैसे कि मैं अभी आपको एक वीडियो पढ़ा रही हूँ, जस्ट इसके एक दिन पहले आ, मैंने आपको क्या पढ़ाया था, तो वो जो हो जाएगा वो आपका बिफोर प्रेजेंट हो जाएगा। तो बीपी का, बीपी का मतलब क्या होता है, बिफोर प्रेजेंट होता है। तो आपको ये समझ में आया होगा, सीई मतलब कॉमन एरा, BC मतलब बिफोर कॉमन एरा, पीपी मतलब बिफोर प्रेजेंट, सीई मतलब कॉमन एरा मतलब Ad मतलब ईसवी, BC मतलब BC मतलब ईसा पूर्व बिफोर क्राइस्ट, और बीपी मतलब बिफोर प्रेजेंट। देखिए आपको मैं एक डायग्राम के द्वारा भी आप ये समझ सकते हैं, जैसे कि ये ईसा मसीह का जन्म हुआ है, ये घटता हुआ एक, ये एक ईस्वी में ईसा मसीह का जन्म हुआ था, इसी के चलते हम इसके बाद में ये लगाते, एक ईस्वी के बाद दो ईस्वी, तीन ईस्वी, तीन सौ ईस्वी। तो ईसा मसीह का जन्म जो एक ईस्वी में हुआ था, इसी के बाद का जो समय होता है वो हम ईस्वी में लिखते हैं, और घटता हुआ क्रम होता है उसको हम BC में लिखते हैं, मतलब ईसा पूर्व में लिखते हैं। विक्रम संवत जो आया था वो अट्ठावन BC में आया था, मतलब अट्ठावन सदी ईसा पूर्व में ये आया था। जूलियन कैलेंडर कब आया था? ये छियालीस BC में आया था, ईसा मसीह के जन्म के पूर्व आया था। अब ईसा मसीह के जन्म के बाद कौन आया था? ये शक संवत आया था, अठहत्तर AD में आया था। AD मतलब होता है ईस्वी। और ऐसे ही हिजरी कैलेंडर आया था, जो पैगंबर मोहम्मद हैं वो मक्का से मदीना जब गए थे तो मक्का से मदीना की यात्रा को हिजरी बोला जाता है, हजरत जिसको बोलते हैं। तो इस ये जो हिजरी जो बोला जाता है, इसी के नाम से जब भी वो मक्का से मदीना गए थे तो तभी का जो सदी थी उस समय को हिजरी कैलेंडर बोला जाता है।
इस्लाम धर्म में। तो उसका जो उसका जो सन था वो था 622 एडी मतलब 622 ईस्वी। तो ईसा मसीह का जन्म एक ईस्वी में हुआ था तो उनका बढ़ता हुआ क्रम जो अठहत्तर एडी जो रहेगा वो ईस्वी में एडी मतलब ईस्वी कहलाएगा और BC मतलब बिफोर कहलाएगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का टॉपिक। इसके नेक्स्ट जो वीडियो बनाऊंगी उसमें मैं आपको जितने भी कैलेंडर अभी तक हुए हैं, जितने भी संवत अभी तक हुए हैं, आ, मतलब हर राजा जो आ, जो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुका था अपने साम्राज्य का, उन्होंने अपना अपना अलग अलग संवत बनाया है, अपना अलग अलग कैलेंडर बनाया है। तो उस कैलेंडर के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। जैसे कि विक्रम संवत है, यहाँ पे जूलियन कैलेंडर है, हिजरी कैलेंडर है, शक संवत है। तो ये शक संवत का शक संवत नाम क्यों पड़ा, विक्रम संवत का विक्रम संवत नाम क्यों किया। जैसे कि हमारा जो कैलेंडर होता है शक संवत, हमारे भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर घोषित किया गया है जिसको, तो उनका नाम ये क्यों पड़ा है, तो ये हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको बहुत अच्छे से आपको आ, समझा दूंगी। तब तक के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। Okay friends, thank you.